हाय एवरीवन, नमस्ते। आप सभी का मेरे channel world flower 763 tarot पे स्वागत है गाइस। आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक ही होंगे गाइस। आज की हमारी नई पिक कार्ड रीडिंग है कि Apko Dukhi Karne Wala Insan Kon Hai, आपके लाइफ में कौन ऐसा इंसान है जो आपका दुख चाहता है, आपको दुखी देखना चाहता है, या फिर बहुत सारी आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आए वो यही चाहता है, तो वो कौन है, वही सब कुछ हम रीडिंग के थ्रू देखेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन पाइल रखी है, जिसमें फर्स्ट पाइल है chaos and conflict, second pile है ब्रीथ और थर्ड पाइल है हियर एंड नाउ। ये तीनों पाइल के ऊपर आपको मेडिटेट करते हुए अपनी एक पाइल चूज़ करनी है। जिनको पाइल चूज़ करने में परेशानी आ रही है वो पहले ध्यान से ये तीनों पाइल देख लीजिए, फिर अपनी आंखें बंद करिए और इंट्यूशन से देखने की कोशिश कीजिए कि ये तीनों पाइल में से आपको कौन सी एक पाइल दिखाई दे रही है, वही आपकी पाइल रहेगी। ये एक जनरल रीडिंग है, सभी बातें सभी के साथ Rasonate नहीं करेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम स्टैम्प दे रही हूँ, वहाँ जाकर आप अपनी पाइल देख सकते हो। आप मेरे चैनल के मेंबर बनना चाहते हो तो ज्वाइन लिखा हुआ है ब्लू कलर का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसमें आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे और उसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएगी, वो पढ़कर आपको एक ऑप्शन चूज़ करना है। तो जाइए चेकआउट कीजिए और जल्दी से जल्दी मेरी मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए, क्योंकि इसकी वजह से ही मैं आपके लिए इंडिविजुअल वीडियो, अलग से वीडियो बना सकती हूँ आपके क्वेश्चन से आधार पर, और आपके लिए फ्री सेशंस और पर्सनल रीडिंग लेने वाली हूँ। आप इसका इंतज़ार कर सकते हो और कुछ सरप्राइज़ भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज। हाय एवरीवन, अब जिस किसी ने भी पाइल वन चूज़ किया है चाओस एंड कॉन्फ्लिक्ट, तो इसके बारे में बाद में बताती हूँ। पहले हम रीडिंग के थ्रू देखते हैं गाइस कि Apko Dukhi Karne Wala Insan Kon Hai। यहाँ से हम एक मेजर अरकाना निकालेंगे, इससे ही पता चल जाएगा कि आपकी एनर्जी क्या है। ओके, आपके लाइफ की एनर्जी क्या है। तो Apko Dukhi Karne Wala Insan Kon Hai? Universe, divine, the star, bottom of the deck हमारे पास है द सन, अमेजिंग। ओके, अब हम देखते हैं यहाँ से यूनिवर्स डिवाइन, बताइए उनको दुखी करने वाला इंसान कौन है। नाइट ऑफ सॉर्ड्स, ओके, तो ये एनर्जी है। हम्म, Gemini, Libra, Aquarius, three of wand, Aries, Leo, Sagittarius, six of pentacle, Taurus, Virgo, Capricorn, temperance, One minute guys, okay. Sagittarius, Temperance, three of swords, फिर से air element, four of cup, फिर से water energy, king of cup, seven of swords, seven of sword को क्लैरिफाई किया है, knight of pentacle, air element को कंप्लीट किया है, earth element, six of cup, फिर से वाटर एनर्जी। ओके, अब यहाँ से देखते हैं universe divine, heart guardian, love and let yourself be love, winter, take care of your needs, hermit, retreat and recharge, sun, enjoy success and happiness, protection guardian, drop your shield. Bottom of the deck हमारे पास है white witch, be the light. Okay, तो गाइस यहाँ मैं आपको कहना चाहती हूँ कि Apko Dukhi Karne Wala Insan Kon Hai? फर्स्ट कार्ड हमारे पास आया है द स्टार। ओके, तो आप को लोग बहुत ज़्यादा जानते हैं, तो गाइस दुश्मन तो दुश्मन भी होंगे। तो यही बात है कि स्टार की एनर्जी यही दिखाती है कि आपको बहुत सारे लोग जानते हैं, पहचानते हैं, आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, आपकी एक रेपुटेशन है अपनी कम्युनिटी में, समाज में, लोग आपके साथ मिलना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं। तो गाइस इसी के चलते कोई इंसान आपकी लाइफ में है और इसी की वजह से ये आपकी एनर्जी के कार्ड से ही पता चल गया था गाइस कि आपकी लाइफ में दुखी करने वाला इंसान है फर्स्ट ऑफ ऑल। अब वो इंसान आपके साथ रियली में रहता है, क्योंकि यहाँ जो एनर्जी है वो है knight of sword, three of sword और सेवन ऑफ सॉर्ड, और उसको क्लैरिफाई करते हैं गाइस पेंटिकल यानी अर्थ एलिमेंट। तो गाइस यहाँ यही है कि आप अपने तरीके से खुद को पूरी तरीके से सजाग हो, अलर्टनेस हो, आपकी एक सतर्कता है खुद को लेकर, अपनी फैमिली को लेकर, आसपास के लोगों को लेकर। इसके चलते आपके कर्मा के कार्ड बहुत ही अच्छे और पॉजिटिव आए हैं कि आप बहुत ज़्यादा फोकस रखते हो कि कौन मेरे लिए अच्छा सोचता है, कौन मेरे लिए अच्छा नहीं सोचता है। फिर भी आपकी लाइफ में कोई आपको दुख देना जानता है, बहुत ही अच्छी तरीके से वो दुख भी देता है, लेकिन वो एक आपके लिए दुख देने के लिए भी वक्त निकालता है। यानी कि उसने अभी आपको दुख दिया तो वो फिर एक कंटिन्यूसली चार पाँच दिन के बाद या फिर सात आठ दिन के बाद वो फिर से आपको परेशान करेगा, दुखी करेगा। तो बीच बीच में ये जो दुख आता है, इसके चलते आप कोई किसी के ऊपर भी एक शक नहीं कर सकते हो कि वो कौन है। इसके चलते आपको नहीं पता चल रहा है कि आपकी लाइफ में दुखी करने वाला इंसान कौन है, आप नहीं समझ पा रहे हो। यहाँ आप पूरी तरीके से फोकस भी हो, बहुत ज़्यादा ध्यान भी देते हो और आप एक हर्मिट की पोजीशन में हो, यानी कि एक सूझबूझ से आपको काम लेना है कि लोग मेरे लिए क्या सोचते हैं, उनकी राय मेरे लिए क्या है, वही आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है, वही आपको कॉन्फिडेंस दिलाती है और उसी के चलते आप आगे बढ़ते हो। इसके लिए आपने आसपास अपने लोग भी रखे हैं जिससे वो आपको बता सके कि आपके लेकर लोग क्या सोचते हैं। इसके चलते आप आपके आसपास के लोग, आपके पड़ोसी हो या फिर आपके फ्रेंड सर्कल या फिर आपके कलीग्स, आपके वर्क प्लेस के लोग, आपके आसपास के सभी लोगों को में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनसे आप पूछ सकते हो कि आपके लेकर क्या सोचा जाता है, लोगों की थॉट प्रोसेस आपको लेकर क्या है, तो आप उनको पूछ लेते हो। फिर भी आपको अभी भी नहीं पता चल रहा है कि आपके लाइफ में जो बीच-बीच में दुख आता है वो कहाँ से आता है। आप थ्री ऑफ सॉर्ट की एनर्जी यही दिखाती है कि आपने अपनी लाइफ में स्ट्रगल देखा है, चैलेंज देखा है, इसके चलते आप पूरी तरीके से ध्यान दे रहे हो, फिर भी आपको नहीं पता चल रहा है कि आपकी लाइफ में रियली में दुखी करने वाला इंसान कौन है। तो गाइस, यहाँ मैं आपको कहना चाहती हूँ जो बीच में एनर्जी आई है वो है फोर ऑफ कप और किंग ऑफ कप और थ्री ऑफ वॉन्ड्स। इसका मतलब ये होता है कि आप जिनके साथ जुड़े हुए हो, जहाँ आप काम करते हो, जिनको आप अपनी सारी ही बातें बताते हो, वही इंसान है जो आपको दुखी कर रहा है। और ये एनर्जी यही दिखाती है कि आपको उनके ऊपर बहुत ज़्यादा विश्वास भी है, आप उनके ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा करते हो कि वो मेरे लिए कभी भी गलत नहीं सोच सकता है, तो वो वही इंसान है जो आपको दुखी कर रहा है। लेकिन यहाँ नाइट ऑफ पेंटिकल की एनर्जी यही भी दिखाती है कि आप अपने तरीके से उसके ऊपर कभी भी उसको लेकर आपके मन में कभी भी गलत सोच आ ही नहीं सकती है। इस तरह का विश्वास उस इंसान ने आपके दिल में बिठाया है। आप उसके ऊपर कभी भी डाउट कर ही नहीं सकते हो। नाइट ऑफ पेंटिकल की एनर्जी यही दिखाती है। तो इससे बाहर निकलिए, क्योंकि सेवन ऑफ सॉर्ड को क्लैरिफाई किया है नाइट ऑफ पेंटिकल। इसका मतलब ये होता है कि आप अपने तरीके से बहुत ज़्यादा दूसरों के ऊपर विश्वास कर रहे हो और वही लोग आपको विश्वासघात कर रहे हैं और पीठ पीछे वार कर रहे हैं और वही लोग आपको दुखी कर रहे हैं। अब ये जो आपकी लाइफ में दुखी करने वाले लोग हैं वो कितने हैं वो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि दो या तीन हैं। वो सभी साथ मिलकर बातचीत भी करते हैं और साथ मिलकर वो दुख देते हैं, ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, लेकिन वो साथ में बातचीत करते हैं, लेकिन आपको लेकर उनके जो थॉट है, सोच है, वो नेगेटिव होती है। लेकिन उन तीनों इंसानों ने एक दूसरे को नहीं बताया है कि वो आपको दुखी कर रहे हैं। अब ये तीनों इंसान में से कौन वो इंसान है जो आपके लिए रियली में आपको दुख पहुंचा रहा है और बीच-बीच में एक परेशानी खड़ी कर रहा है, इसके चलते आप दुखी हो जा रहे हो, आपकी फैमिली में ऑब्स्टिकल खड़े कर रहे हैं, आपकी वर्क प्लेस के थ्रू कि, किसी भी तरह एक परेशानी खड़े कर रहे हैं। तो ये तीनों इंसान में से गाइस दो इंसान ऐसे हैं जो आपकी लाइफ में दुख खड़े कर रहे हैं और आपको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है, बिल्कुल भी आप सेवन ऑफ सॉर्ड की एनर्जी यही दिखाती है कि आप आंखें बंद करके उसके ऊपर विश्वास करते हो और वही आपका विश्वास तोड़ रहे हैं। आपका विश्वास उनके ऊपर इतना ज़्यादा है कि कोई इंसान आपके सामने उनके बारे में कुछ गलत भी बोलता है तो आप सुन भी नहीं सकते हो। इतना ज़्यादा भरोसा उन लोगों ने आपके ऊपर बिठाया है, आपके दिल में बनाया है। और इसी के चलते आपके लिए लास्ट कार्ड कर्मा का आया है प्रोटेक्शन गार्डियन। इसका मतलब यही होता है कि आप बहुत ज़्यादा एक प्रोटेक्टिव एक लेयर में रहते हो। एक आपका एक अलग झुंड आपने बनाया है जिसमें आपको लगता है कि मेरे आसपास के लोग सभी प्रोटेक्टिव है, मेरे लिए अच्छा सोचते हैं, मेरे लिए कभी भी गलत नहीं सोच सकते हैं, वो उनके दिल में मेरे लिए कभी भी गलत सोच पनप नहीं सकते हैं, वो मुझसे जल नहीं सकते हैं, वो मेरे दुश्मन नहीं बन सकते हैं। और ये जो आपने एक आपके आसपास के लेयर बनाया है या फिर एक दीवार खड़ी की है आसपास के अपने लोगों की, उसी में से कोई इंसान है जो आपको दुखी कर रहा है, तो उसको पहचान जाइए। ये ज़्यादा, बहुत ज़्यादा विश्वास बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है और समय के साथ हर एक इंसान बदलता है, ये बात समझने की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सभी के ऊपर आप विश्वास नहीं कर सकते हो। आप किसी के ऊपर भी विश्वास करो तो 99% करो, 1% बिल्कुल भी मत करो, क्योंकि वक्त के साथ सभी लोग अपनी खुदगर्जी के लिए, सेल्फिशनेस के लिए बदल जाते हैं, स्वार्थ के लिए। तो ये बात आपको समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सिक्स ऑफ कप की एनर्जी यही दिखाती है कि Apko Dukhi Karne Wala Insan आपके साथ रहता है, आपके साथ सभी बातें शेयर भी करता है और उनको आपके ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा है, इस तरह से भी वो दिखाता है। आपके साथ उनकी बॉन्डिंग बहुत ही खूबसूरत है, तभी तो सिक्स है। आपकी तरफ से भी बॉन्डिंग अच्छी है और उसकी तरफ से भी आपके साथ बॉन्डिंग अच्छी है, तभी तो आप उसके ऊपर डाउट भी नहीं कर सकते हो। वाइट विच का मतलब यही होता है कि आपके वाइट यानी कि वो आपके साथ सफ़ेद है, मतलब कि वो आपके साथ बहुत ही ज़्यादा क्लियर है, क्लीन है, कि वो आपके लिए कभी भी कुछ भी बुरा नहीं सोच सकता है। इस तरह की अपनी क्लीन पर्सनालिटी आपके सामने रखता है, लेकिन वही ख़राब इंसान है और वही आपको दुखी भी कर रहा है। चाउस एंड कॉन्फ्लिक्ट की एनर्जी यही दिखाती है कि आप पूरी तरीके से अभी बार-बार इस तरह के जो इंसान है आपकी लाइफ में वो आपको दुखी कर रहे हैं, इस वजह से अभी आप एक कॉन्फ्लिक्ट की एनर्जी में हो और चाउस की एनर्जी में हो। बार-बार आपको नहीं समझ में आ रहा है कि मेरी लाइफ में क्या हो रहा है। आप समझने की कोशिश भी कर रहे हो फिर भी आप नहीं समझ पा रहे हो कि मेरी लाइफ रियली में चल कैसी रही है। आप बार-बार उसमें से बाहर निकलने की कोशिश करते हो, बार-बार उसको एक पूरी तरीके से मुआयना भी करते हो, लेकिन आपको नहीं दिखता है क्योंकि वो आपके साथ ही है और उनको आपके ऊपर बहुत ज़्यादा विश्वास है, वो तो दिखाता ही है। ओके, तो गाइज़ आपको समझने, अब ये जो Apko Dukhi Karne वाले लोग हैं वो कहाँ कहाँ के हो सकते हैं वो मैं आपको बताऊँ। वर्क प्लेस के थ्रू हो सकते हैं, आपके फैमिली में, रिश्तेदार में पहचान वाले हो सकते हैं। ये 100% करेक्ट है गाइस। तो आप ढूंढ निकालिए, क्योंकि फ्रेंड होंगे तो फ्रेंड अच्छा भी सोचते हैं और बुरा भी सोचते हैं। हर एक फ्रेंड एक अपने तरीके से तो थोड़ा कमीना ही होता है। तो गाइस फ्रेंड के ऊपर इतना ज़्यादा नहीं, लेकिन ये जो इंसान है वो आपके साथ हर पर रहते हैं और उनमें से कोई एक ख़ास फ्रेंड हो वो भी आपके साथ रहता है तो उसके ऊपर आप डाउट कर सकते हो। ये जो मैंने आपको बताया है उसके ऊपर आपको सोचना है। ये है आपकी रीडिंग। अगर आपको रीडिंग अच्छी लगी do like, share, subscribe and comment. Love you, bye. और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए जिससे मेरी आपको सारी ही अपडेट मिलती रहे। बाय।
हाय एवरीवन, अब जिस किसी ने भी पाइल टू चूज़ की है ब्रीथ, इसके बारे में बाद में बताती हूँ। पहले हम रीडिंग के थ्रू देखते हैं कि आपको दुखी करने वाला इंसान कौन है। यहाँ से हम फर्स्ट मेजर अरकाना की एनर्जी देखेंगे। ओके, आपको दुखी करने वाला इंसान कौन है? यूनिवर्स डिवाइन बताइए। Devil, oh my god. Bottom to deck हमारे पास है temperance, very nice energy. Devil को बहुत ही अच्छी तरीके से क्लैरिफाई किया है। यूनिवर्स डिवाइन, उनको दुखी करने वाला इंसान कौन है? Nine of swords, Gemini, Libra, Aquarius, ten of swords. Okay, फिर से air element, the star, Aquarius, ten of wands, Aries, Leo, Sagittarius, queen of cup, Cancer, Pisces, Scorpio, mix energy है। फिर से water energy, the high priestess, sun, Aries, page of pentacle, Taurus, Virgo, Capricorn. Page of pentacle को क्लैरिफाई किया है knight of cup, very nice. Bottom to deck हमारे पास है दी एम्परर। ओके, चलिए यहाँ से देखते हैं। यूनिवर्स डिवाइन बताइए उनको दुखी करने वाला इंसान कौन है? वाइज वन पॉपअप हुआ है guys. Arrow, surrender yourself with protective energy. Hunter, take down your fears and desire. High priest, intend and create. Guardian angel, you are not alone. Amazing. Stargazer, set your sights higher. Bottom to deck हमारे पास है earth mother, feel love and comforted. Okay, तो गाइस आपको दुखी करने वाला इंसान है या नहीं? तो है, क्योंकि फर्स्ट है डेविल। डेविल को क्लैरिफाई किया है टेम्परेंस। इसका मतलब ये होता है कि आप तो खुद डेंजरस पर्सन हो ही हो, लेकिन आपके लाइफ में कोई ऐसा इंसान भी है जो रियली में आप ही की तरह डेंजरस या फिर ख़तरनाक है। ओके, तो आप दोनों ही ख़तरनाक हो तो इक्वली है। ओके, अब आपके लाइफ में दुखी करने वाला इंसान है जो मैंने आपको कहा, वो भी डेंजरस है, आप भी डेंजरस हो, और इसके चलते आपकी जो एनर्जी के कार्ड आए हैं, इसका मतलब ये होता है कि आप बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो, आपने आपको जो भी हासिल किया है वो मेहनत से हासिल किया है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी में कभी भी कमी नहीं की है, सही तरीके से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाया है। अभी भी आपके दिल में होप है, उम्मीद है और आप अपने तरीके से सोच समझकर आगे बढ़ने वाले एक डिसीजन मेकिंग पर्सन हो। मैंने कहा पावरफुल हो तो आप टैलेंटेड भी हो, ओके। और टेन ऑफ सॉर्ट की एनर्जी यही दिखाती है कि अभी आपकी लाइफ में कुछ ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है। आपको पता है किसी भी तरह का बदलाव आया है, जॉब को लेकर बदलाव आया है, आपने दूसरी जॉब ज्वाइन की है या फिर जो जॉब कर रहे थे उसी में आपका एक लेवल चेंज हुआ है। आप बिजनेस कर रहे हो तो आपने बिजनेस बदल दिया है या फिर आप के बिजनेस में थोड़ी रुकावट आई है, इसके चलते आपका बिजनेस स्लो चल रहा है या फिर बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रहा है। ये दोनों सिचुएशन इस वजह से कह रही हूँ क्योंकि आप खुद अभी नाइन ऑफ सॉर्ट की एनर्जी यही दिखाती है कि अभी आप पूरी तरीके से एक प्रिपेयर की तरह एक तैयार हो, खुद की तरफ से तैयार हो, फिर भी आपको कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ लग रही है। खुद के तरफ से इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अपने आप को मान रहे हो, प्रिपेयर हो, रेडी हो, फिर भी कहीं ना कहीं कुछ आपको खल रहा है, कुछ गड़बड़ लग रही है, क्योंकि आपका बिजनेस जितना चलना चाहिए उतना नहीं चल रहा है, आपकी जॉब जितनी अच्छी चलनी चाहिए उतनी नहीं चल रही है, फैमिली में भी प्रॉब्लम आ रही है, कुछ ना कुछ मनमुटाव और कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रही है, नोकझोंक चल रही है, गुस्सा एक दूसरे के ऊपर हो रहा है, एक दूसरे के ऊपर विश्वास में तब्दीली तब्दीली आ रही है। मतलब कुछ तो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है आपकी लाइफ में, इसके चलते आप बहुत ही ज़्यादा सोच में पड़ गए हो, एक झटका सा लगा है आपको, ओके। और ये सब कुछ मेरी लाइफ में क्यों हो रहा है, इसके चलते आप सोच की एक मुद्रा में आ गए हो और आपका विश्वास सडनली अचानक से क्विट हो गया है, यानी कि छूट गया है। अब आप किसी के ऊपर भरोसा नहीं करना चाहते हो, एक आपको झटका लगा है, किसी भी तरह का झटका लग सकता है, ओके, कैरियर के थ्रू हो या फैमिली के थ्रू। इसके चलते आपका विश्वास डगमगा गया है और आप पूरी तरीके से हिल चुके हो कि अब मैं क्या करूं, मैं इतने ज़्यादा ख़तरनाक हूँ, इतना ज़्यादा डेंजरस पर्सन हूँ, तो मेरे लाइफ में बीच में टांग अड़ाने की कोशिश किसने की है, कौन है वो पर्सन जो मेरी लाइफ में तबाही मचा रहा है या ख़राब करने की कोशिश कर रहा है या मुझे बर्बाद करने की कोशिश कर रहा है। ये जो आपके दिमाग में थॉट प्रोसेस अभी चल रहे हैं, इसके लिए आपके दिलो दिमाग में एक बर्डन लग रहा है, एक भार लग रहा है, टेंस महसूस कर रहे हो। तो ये पर्सन कौन है, इसके लिए अब मैं कहना चाहती हूँ, आपके कर्मा के कार्ड साफ साफ कह रहे हैं कि आपने खुद से ही कोई दुश्मन खड़ा किया है। आपका स्वभाव उनको अच्छा नहीं लगा हो, आपकी पावर से आपने कुछ उनको सुना दिया हो, इसके चलते ये इंसान अभी आपको दुखी कर रहा है। तो आप अपनी लाइफ में आपने जो कुछ भी पाया है वो तो मेहनत से ही पाया है, लेकिन आप खुद अभी डेंजरस पर्सन हो और ये जो पर्सन है वो भी बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। और इस इंसान को आपकी कोई भी बात चुभी है, ख़राब लगी है, या फिर आपने उनकी इंसल्ट की है, अपमान किया है, कुछ भी हो सकता है। और इसके चलते ही वो इंसान अभी आपको दुखी करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ रहा है। अब इस पर्सन को आप जानते ही होंगे क्योंकि आपने उसके साथ बहुत सारा अच्छा वक्त बिताया है, उसके साथ आपने अपनी बहुत ही अच्छी साझेदारी निभाई है, पार्टनरशिप निभाई है, उसके साथ आपने बहुत सारे पल वक्त किए हैं, वक्त गुजारा है। वो फीमेल भी हो सकती है और मेल भी हो सकते हैं, वो आपको ढूंढ निकालना है। और ये जो पर्सन है वो कहाँ का हो सकता है वो भी मैं आपको कहना चाहती हूँ कि बहुत ही नज़दीकी पर्सन है जिसके साथ आपने बहुत सारा वक्त बिताया और वो रियली में डेंजरस है गाइस, ख़तरनाक है। वो सामने से जब एक बाहरी पर्सनालिटी के तौर पर बहुत ही नॉर्मल और एक बहुत ही साधारण इंसान लगेगा आपको, लेकिन वही अंदर से खूंखार है। तो इतनी बात से आप समझ जाए कि वो कौन है। अब ब्रीथ का मतलब यही होता है कि आपको अभी शांति से काम लेने की ज़रूरत है। आप जो इस तरह से बर्डन में हो उसको आपको पहले अपने आप की एनर्जी को पॉजिटिव रखना है, शांत करना है, शांति से सोचना है, आपको ब्रीथ लेनी है, श्वास, आपको शांति से अपने तरीके से उस इंसान को ढूंढ निकालना है वो जो आपको दुखी कर रहा है, जो मैंने आपको हिंट दी है। शांति से काम लेना है, एक जल्दबाजी नहीं करनी है, इधर उधर नहीं होना है और एक जल्दी जल्दी से अपना काम बिगाड़ना नहीं है। ओके, तो आपको वो पर्सन मिल जाएगा। दी एम्परर की पोजीशन यही दिखाती है कि आपके कुछ स्वभाव की वजह से ही ये पर्सन अभी आपको दुखी दुखी कर रहा है गाइस। ओके, तो आपने किसी भी तरह अपने एक पोजीशन के चलते इसके साथ अच्छा बिहेव नहीं किया हो, उसी का बदला वो ले रहा है। तो याद कीजिए कि वो कौन है। अर्थ मदर का मतलब यही होता है कि आपकी प्यार भरी लाइफ में या आपकी प्यार भरी दुनिया में किसी ने एंट्री की है। शांत पानी में किसी ने कंकड़ डाला है, इसी तरह से हो, हो गया है। और ये कार्ड ये भी दिखाता है कि आपने खुद से ही उस इंसान को खड़ा किया है। क्रिएटिविटी आप देख रहे हो तो गाइस आपने खुद से ही उस दुश्मन को बनाया है। वो कौन है समझ जाइए। आपके खुद के स्वभाव की वजह से वो इंसान आपका दुश्मन बना है। ओके, ये है आपकी रीडिंग। अगर आपको रीडिंग अच्छी लगी do like, share, subscribe and comment. Love you, bye. और गाइस नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए जिससे मेरी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, अपडेट मिलती रहे। Okay, bye. Hi everyone, अब जिस किसी ने भी पाइल थी चूज़ किए here and now, इसके बारे में बाद में बताती हूँ। पहले हम रीडिंग के थ्रू देखते हैं कि Apko Dukhi Karne Wala Insan Kon Hai। यूनिवर्स डिवाइन बताए उनको दुखी करने वाला इंसान कौन है। जस्टिस, बॉटम ऑफ the deck हमारे पास है wheel of fortune, very nice. अब हम देखते हैं यहाँ से यूनिवर्स डिवाइन बताइए पाइल थ्री जिस किसी ने भी चूज़ किए है उनको दुखी करने वाला इंसान कौन है। Five of cup, okay, Cancer, Pisces, Scorpio, nine of wand, Aries, Leo, Sagittarius, the high priestess, Cancer, Pisces, Scorpio, फिर से death, Scorpion, ace of pentacle, Taurus, Virgo, Capricorn, the lovers, nine of pentacle, फिर से earth element, wheel of fortune, फिर से वो व्हील ऑफ फॉर्च्यून आया है guys, fire energy, queen of cup, फिर से वाटर एलिमेंट। अब यहाँ से देखते हैं यूनिवर्स डिवाइन बताइए उनको दुखी करने वाला इंसान कौन है। Universe divine, wise one, grow within your current situation, warrior, be fearless and stand strong, sage, trust and thrive, elder, move beyond ancestor pattern, earth mother, feel love and comforted. Bottom of the deck हमारे पास है guardian angel, you are not alone. Okay, तो गाइस Apko Dukhi Karne Wala Insan Kon Hai? आपका अपना ही पर्सन है गाइस, यहाँ एनर्जी ही मिल रही है। तो थर्ड पाइल ऐसी होती है गाइस जिसमें तुरंत आंसर बता देता है। ओके, तो गाइस आपके लिए एनर्जी आ रही है कि दुखी करने वाला इंसान आपकी लाइफ में है और वो आपके अपने लोग ही है। आपके घर का भेदी लंका डाए, ये जो आपने कहावत सुनी है वो आपको ऊपर पूरी तरीके से लागू होती है, क्योंकि आपके अपने लोग ही है जो आपको बहुत ज़्यादा दुखी करने में उनको बड़ा मज़ा आता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। जब तक वो आपको दुखी नहीं देख लेते हैं तब तक उनको चैन नहीं मिलता है। इस तरह से मैं कहूँगी, जब तक आप खुश रहते हो तो उनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, तब तो उनको लगता है कि कब इसको मैं एक बड़ा झटका दूं या बड़ी दुख, बड़ा दुख दूं जिससे वो बाहर ही ना निकल सके। इस तरह से वो सोचते हैं। मतलब आपको जस्टिस चाहिए, आपके अपने ही लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं और वही आपको दुख दे रहे हैं तो आपको जस्टिस कैसे मिलेगा? जब तक आप उनके साथ जुड़े रहोगे तब तक आपकी लाइफ में दुख ये चलता ही रहेगा। आपको उनके साथ कनेक्शन कम करने पड़ेगा, आपको उनके साथ एक अपनी बातों को शेयर करना बंद करना पड़ेगा और जो कुछ भी आप उनको बताओगे वो तो कैंसिल ही हो जाएगा, मतलब होगा ही नहीं। आप जॉब करने जा रहे हो या इंटरव्यू देने जा रहे हो, उनको बता कर जाओगे तो फिर आपका दिन अच्छा नहीं गुजरेगा या फिर आपका सब कुछ अच्छा नहीं होगा, ये आपको भी पता है। आप बिजनेस करने जाते हो तो उसमें भी बार बार रुकावटें आती रहती है, प्रॉब्लम आती रहती है। ये तो गॉड की कृपा है गाइस कि आपकी लाइफ में पैसे आ रहे हैं, बस यही कहूँगी बात कि आपके अपने लोगों तो आपको दुखी करने में इतने ज़्यादा लगे हुए हैं, इतने ज़्यादा खुश है कि उनको तो बस आपको दुखी दुखी देता रहना है। बस गॉड की कृपा है, इसके चलते ही आपकी लाइफ में पैसे आ रहे हैं। बार बार रुकावट आती है, रुकावट चली जाती है और जो कुछ भी पैसे बनते हैं वो आपको मिलते हैं, यही कहूँगी। तो गॉड के ऊपर आपका भरोसा है, वो विश्वास बनाए रखे, बरकरार रखे। गॉड के ऊपर का विश्वास ही आपको इस परिस्थिति से बाहर निकालेगा, बाकी कोई आपको बाहर नहीं निकाल सकता है। आपको अनुभवी इंसान को ढूंढने की ज़रूरत है और सुरक्षा कवच लीजिए खुद के लिए, अपने फैमिली के लिए, अपने घर के लिए। और इस तरह के जो लोग हैं आपकी लाइफ में जो जुड़े हुए हैं उससे तो आपको दूर होना ही पड़ेगा। उसके बाद आपको अपनी लाइफ में नेगेटिव एनर्जी है उसको दूर करना है, मतलब आपको स्टेप बाय स्टेप काम लेना है और आपका हर रोज़ आपको अपने आप को पॉजिटिव रखना है। इसके लिए आपको हर रोज़ गॉड को याद करना है, हर रोज़ भगवान को याद करना है, जिससे आपकी पॉजिटिविटी बनी रहे। और जो आप अभी काम कर रहे हो उसमें रुकावट आती है फिर भी भगवान आपके लिए काम कर देते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है।
बाकी आपके अपने लोग तो आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं सोचते हैं, बस यही है। हाँ, आपके लेकर एक गुड न्यूज़ आ रही है, आप में से बहुत सारे लोगों की ट्रांसफॉर्मेशन होने वाली है और अभी आप इस जो Situation है इससे से बाहर निकलने वाले हो और आपको जस्टिस मिलने वाला है। और जिन्होंने बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में देख चुके हो दुख, उसकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला है। ओके, तो गाइस क्वीन ऑफ कप की एनर्जी यही दिखाती है कि आपका प्यार उनको नहीं दिखता है। आप बहुत कुछ उनके लिए करते हो वो भी नहीं दिखता है। आप अपनी जिम्मेदारी, उनकी जिम्मेदारी आप खुद के सर पे लेते हो वो भी उनको नहीं चाहिए। आप उनके लिए बहुत कुछ करोगे फिर भी वो सब कुछ उनको नहीं चाहिए। सिर्फ उनको आपको दर्द देना है, दुख देना है, परेशानी देनी है, यही उनका मोटो है। आपका प्यार उनको नहीं दिखता है कि आप उनको कितना प्यार करते हो, उनके लिए क्या करते हो, बहुत कुछ करते हो, उनको वो सब कुछ नहीं चाहिए। आपको सिर्फ गॉड यही कह रहे हैं कि मैं आपके साथ खड़ा हूँ, मैं आपको प्रोटेक्शन दे रहा हूँ। इसी के चलते जो वो आपकी लाइफ पूरी तरीके से तबाह भी कर देना चाहते हैं, बर्बाद भी कर देना चाहते हैं, वो मैं नहीं होने दूंगा, क्योंकि आप मुझ पे भरोसा करते हो, आपको मुझ पर बिलीव है, तो मैं आपका कभी भी बुरा नहीं होने दूंगा। Here now का कार्ड यही दिखाता है कि आपकी पहले की लाइफ भी ऐसी ही थी, अभी की लाइफ भी ऐसी ही है, कुछ भी बदला नहीं है, कुछ भी फ़र्क नहीं आया है, क्योंकि अभी भी आप अपनी लाइफ में अपने लोगों को के ऊपर आपका विश्वास बहुत ज़्यादा है और वही आपको विश्वासघात करे, पीठ पीछे वार करे, आपका ही बुरा करते हैं, आपका ही खा के आपका ही नुकसान कर रहे हैं। और आपके सामने तो इतने मीठे बनते हैं, इतने अच्छे बनते हैं, जैसे आपका काम हो ही जाए, इस तरह से आपके लिए दुआ मांगते हैं, इस तरह से आपके लिए बनते हैं, लेकिन वही लोग आपका बुरा चाहते हैं। संभल जाइए, पहचान जाइए और किसी भी तरह उनको पहचान लीजिए कि वो कौन है जो आपके साथ बहुत अच्छा रहता है, बहुत मीठा बोलता है, बहुत मीठे ताने बोलता है और कुछ ना कुछ सुनाना हो तो मीठे टोन से सुनाएगा, जिससे आपको लगेगा कि ये तो मेरे अपने लोग हैं, मुझे नहीं समझाएंगे तो कौन समझाएगा। इस तरह से आप लेते हो और भूल जाते हो। तो गाइस संभल जाइए, यही आपके लिए बेटर है। अगर आपको मेरी रीडिंग अच्छी लगी, do like, share, subscribe and comment. Love you, bye. और नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑन कर लीजिए, जिससे मेरी आप अपडेट आपको मिलती रहे, नए नए वीडियो आपको मिलते रहे। बाय।